यहां पक्ष पात कुछ न राखू वेदि पुराण सतसत भाखू देश अरब भरग लता सहाए सोतियल भरम गत सुनो घगुराए राजनीती भव्व पिरीती दिखावे आपन मत सबका समझावे जब तक मत दी कोया बिना महामद पार न होया अरब का मुल्क चौद वी राख के चांद की तरह चमकेगा सोतियल भरम गत सुनो घगुराए अरब का मुल्क देश अरब भरग लता सहाए सोतियल भरम गत सुनो घगुराए अरब देश चौद वी राख के चांद के मानिन चमकेगा उसमें चमतकार दिखाने वाला एक ब्यक्ति आएगा चमतकार मौजिजे दिखलाने वाला एक आदमी आएगा उंगली के शारे से चांद के दो टुक्डे करना क्या चमतकार न था बकरी के थन में हाद लगाया बकरी ऐसे दूद देने लगी जैसे सावन भादों की बारेश हो रही हो इससे पहले उसने च्छे महीने से दूद देना बंग कर दिया हो कि ये चमतकार नहीं है एक किलास दूद को 116 सहाबा को सहाब सुपा के जतने थे सब को पिला दिया हो और दूद खतम ना हुआ हो ये चमतकार नहीं तो और क्या था वो अनहोनी बातें दिखाने वाला आएगा राजनीती भवे पिरीती दिखावे राजनीती करेगा स्यासत आज कल की तरह धड़िया स्यासत नहीं बेरे भाईयो ऐसी राजनीती नहीं राजनीती भवे पिरीती दिखावे वो भी राजनीती करेगा आपन मत सबका समझावे वो सफ़ी से भी समझाएगा और नर्मी से भी समझाएगा जब तक मत दी को या मत मानी मीठी को या मानी आवाद जब तक मीठी आवाद इस दुनिया में बाकी रहेगी निनी कुरान की तिछावत होती रहेगी, यब तक कुरान इस दुनिया में बाقी रहेगा, बिना महामद पार नहोया, उस वक्क तक मुहम्मदु रसुल्ला के बिना कोई पार नहीं हो सकता, कितने नाम हमने बता दी आपको मुहमद, महामद, अहमद, अहमिद और यहां पर भी बिना महामद पार नहो या तुलसी दाजी नाम ले रहें कि उस वक्त कोई बिना महामद के पार नहीं हो अगर एक लफ भी आज तक इनकी मीडिया ने मेरे बारे में गलत पकड़ा होता 20-22 साल की तक्रीर की दुनिया की जिन्दगी में तो अभी तक मौला ना जर्जी साहब का कितना बुरा हाल होता जेल में आप लोग अंदाजा लगा सकते नहीं मिल रहा हैं नाम बदले जा रहे हैं बदलो हम भी तो चाहते हैं वेदों में जो महामद और मुहमद आया बदलो क्या रखोगे यां जो रखोगे फिड बैठेगा ही नहीं नहीं बैठेगा इदम जनाओ प्षरुत तो नराशंसिस तश्विश्यते सश्चिम सहस्तरा नभी तम्चक और मरुश्मे धूदत महे उश्ट्रा यस्स परवाहिडो बधूमन तो दियूदशा इस धर्ती पर जो अन्तिम्रिशी आएगा आखरी नभी आएगा उसकी सबसे बड़ी पहचानी होगी दियू दो दशा दस दो और दस बारा बधूमन तो पत्निया उसके पास होंगी वो बारा भीवियों वाला होगा संबित पात्रा बताएं बारा पत्नियों वाला कौन है टीवी डिवेट पे आता और भौक के चला जाता है तुम्हारी किताब कह रही है कि वो बारा बीवियों वाला होगा वो अन्तिम्रिशी होगा हमें बारा बीवियों वाला मुहम्मद ररसूल्ला के लावा कोई दिखता नहीं हाँ किसी की 99 बीवी थी एक हजार का भी जिकर मिलता है दाओद अलेशलातुवस्सलाम 99 अलेशलाम सुलिमान अलेशलाम की 99 दाओद सुलिमान इसा अलेशलाम ने शादी नहीं की थी वो जिन्दा उठा लिये गए आस्मान पर अबराहीम अलेशलातुवस्सलाम की दो बीवी का जिकर हमें मिलता है सारा और हाजरा बाद रवायतों में तीन का भी मिलता है हिंदू धरम के अंदर राम चंदर जी के पास एक पतली थी सीता लेकिन राम के पता राजा दशरत की तीन थी राजा महराजा बहुत सी रखते थे एक लखनु के नवाब थे तीन सो महरानिया रखते थे हमें तीन सो से मतलब नहीं हजार से मतलब नहीं एक दो से मतलब नहीं आपका अथर वबे कांड बीस सूक्त नमबर 127 का मंतर नमबर दो है वो ये कह रहा है उस्ट्रायस से पड़वा हिरो उनकी प्यारी प्रिये सवारी उटनी होगी वो उटनी की उपर सफर कया करेंगे कहीं जाएंगे तो उटनी पर बैटेंगे और उनकी मान पर तिष्ठा आसमान की बुलंदी को छुएगी यानि वो बहुत महत्खूर रसूल होंगे नबी होंगे इज़त वाले होंगे और उनकी सबसे बड़ी पैचान ये होगी कि उस बदू बन तो दियू दशा की उनकी बारा बीबियां होंगी राम चंदर जी एक रख रहे हैं राजा दश्रफ तीन रख रहे हैं सबसे जादा पत्निया अगर किसी की मिलती हैं पत्निया कहलो गोपिया कहलो फ्रेंड कहलो दोस्त कहलो जो भी कहना चाओ कहलो अगर सबसे जादा किसी की मिलती हैं तो वो है किरिशन जी कभी आपने सुना होगा चारो तरफ गोपिया बीच में कनहिया किरिशन जी की गोपियों की संख्या सबसे जादा मिलती है महा भारत में तो लिखा हुआ है 16,108 हमारा सर चक्रा गया है यहां लोग मुहम्मद रसुल्ल्ला की जीवनी पढ़ते हैं अल्ला की रसूल की सीरत पढ़ते हैं और मुहम्मद 11,11 रखते थे बारा बारा रखते थे और कोई काम नहीं था क्या इतनी और पे क्या 16,108 पड़ते मेरा दिमाग चक्रा गया किरिशन जी की कितनी थी 16,108 शौक है रखे होंगे हमें कोई अतरास नहीं है आप जाने हैं लेकिन बारा पीवियों वाला बारा पत्नियों वाला वो अंतिम रिशी होगा मुहम्मद रसुल्ला सल्ल्ला सल्लम की 11 बीवियां थी जिनके साथ आपने निकाह किया था बैफ वक्त आपके निकाह में साथ बीवियां जिन्दा रहें निकाह आपका 11 बीवियों के साथ हुआyi और एक आउरत आपके ऐसी थी जिसके साथ निकाह नहीं हुआ था जो लोंडी ती यो बांधी थी जो मुकोकिस के मुलके शाम के बादशा ने दो लड़कियां दो लॉंडियां जो गिफ्ट में भेजी थी एक का नाम था मारिया और एक का नाम था सीरीन अल्लह के नभी को दीती सीरीन को अल्लह के नभी ने हसान इतने साबित को दे दिया कि यह आप ले लो और मारिया को आपने खुद अपने पास पतोरे लोंडी के रखा था फिर उसी लोंडी से नभी अकरम का एक बच्चा भी पैदा हुआ जिस बच्चे का नाम ता इबराहीम हाला कि वो बच्चा भी तेर साल की उमर में अठारा मैने की उमर में इंतिकाल कर गया तो ग्यारा बीवी और एक लोंडी तादाद जोली जाए तो बारा बारा बीवी वाला अगर हमें कहीं दिखाई देता है तो वो है मुहम्मद रसुल्ला सल्दाव सल्दाव इस से ज़्यादा इस प्रस्ट कहीं मिल सकता है और क्या शब्द चाहिए बारा बीवी वाला नाम तक मिलता है नाम तक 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 च्चुद्वा पुंडरी का च्छो ब्रहम्ब्र बिदंब्रीती भावाने शंभलो विश्डू यश्च सुग्रह सुमती प्रादुर्बु आप्वियम विश्डू यश्च के घर में सुमती के पेड़ से पैदा होंगे मुहमद रसूल्ला सुल्ला सुल्ला सुल्म के बारे में कहा जा रहा है अंतिम रिशी विश्डू यश्च के घर में सुमती के गर्भ से भाव का क्या नाम बताया विश्डू यश्डू मा का नाम सुमती बदलो नाम बहुत बदलने का शौक है ना विश्डू अल्ला का नाम है हिंदु धरम में तीन देवी तीन खुदा सबसे बड़े माने जाते हैं ब्रम्मा विश्डू शियू ब्रम्मा विश्डू और शियू विश्रू यश्रू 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 यश्र है चलो संबित पात्रा डिबेड में हमें बुलाए मैं उससे पूछता हूँ कल की आतार का नाम क्या है तो मुहम्मद नहीं मानते हो मत कहो नराशंस कैसे हो मान लिया नर आदमी आशंख जिसकी बहुत तारीफ की जाए ऐसा आदमी जिसकी बहुत तारीफ की जाए मुहम्मद हम उसे बनाया ऐसा शख जिसकी सबसे ज़्यादा तारीफ की जाए मुहम्मद नहीं मानते हैं मत माने नराशंस मान रहे हो चलो जरजीश से पूछो अल्ला के नभी के बागता क्या नाम था मैं कहूँगा अबदुल्ला संबित पातरा तुम बताओ कहेगा नहीं विश्रुयश मैं विश्रुयश मानता हूँ चलो तुम बिश्रुयश को ही मान लो विश्रुयश अल्ला का बंडा मां का नाम सुमती सुमती के पेड़ से आएगा सُमती के गर्व से पैदा होगा यह आपकी किताब कह रही है सुमती के गर्व से सुंदर मती मानी शांती अमन सुकून इन सब को पकल के बढ़ाओ तो एई बैठो यहीं पर यहीं बढ़ाओ पिशाब लगए यही करो चलो नौटंकी बना के रख लिए यह तो सुमानी सुंदर मती मानी शांती वाली आमन और सुकून वाली आमन और शांती वाली मुहम्मस अल्ला सल्लम की मा का क्या नाम था आमिना आमन और शांती वाली कितना तालमेल है दादशो में शुकल पक्षच से माध हुए माध हो माध हो माध के शुकल पक्षच में बारा तारीख को जनम लेगा बारा तारीख तक बता दी है अल्ला के रसुल की पैदाइश तारीख पैदाइश में इसकिलाफ है आठ रभी अलवल भी बताई गई, नौ रभी अलवल भी बताई गई, बारा रभी अलवल भी बताई गई, तारीख विलादत में एक्तिलाफ है, लेकिन बारा भी मशूर है, और ज्यादतर भारत में और पाकिस्तान में बारा ही मशूर है, और बारा रभी अलवल को यीद मिल मसला सलम की तारीख ही पैदाए इस तक बता रहागी कौन सी तारीख होगी दादशो में शुकल पक्षस से माध विमासी माध्य माधव मास के शुकल पक्ष में बारा तारीख को जन्म लेंगे बारा तारीख को पैदा होंगे बारा तारीख ही आगए विच्रन नशुना छोड़ियां हैना परती मगूती निर्पलिंग च्छतो दस्यून कोटिशोनी हनिश्यती विच्रन नशुना छोड़ियां हैना परती मगूती इतने सुन्दर होंगे इतने सुन्दर होंगे कि उनकी सुन्दर ता उनकी खुर्शूरती तुमारे विचारों में नहीं आएगी निर्पलिंग गच्छ दो दस्यूनि कोटिशोनि हनिश्यती उनके शरीर से अतुलिये तेज की किरुणां छटक रही होंगी और फात को सूरज की किरुणों की तरह चमक रहे होंगे कितने सुन्दर होंगे हिंदु धरम में देख लो सुन्दर कौन है मुसल्मानों में भी देख लो बहुत से लोग आपको बहुत सा मुँ में तंबागु भरे हुए पान खा रहे होंगे और एक खराब सा कपड़ा लेकर ट्रेनों में घूम रहे होंगे बड़े बड़े बाल होंगे करते हुए भीग मांग रहे होंगे आप देखिएगा कभी कभी तो पतनी किन किन के नाम पे मांगते हैं शकल देख लो उनकी सुबा तो शाम को खाना खाने को दिन लखे इतनी भैंकर शकल और हिंदु धरम बे देख लो खुबसूरत कौन है किसी की जबान बाहर निकाल दी शेरनी पे बिठा दिया हाथ में तिर्शून दे दिया चेहरा भैंकर काला जबान बाहर निकाल के बैड़ी हुए है कोई खुबसूरती नहीं अंतिम रिशी के बारे में आपकी किताब के इतने खुबसूरत इतने खुबसूरत इतने खुबसूरत कि तुम्हारे दिमाग में नहीं आएए उनकी खुबसूरती तुमारे दिमाग में नहीं उम्मे सुलैम कहती है कि अल्ला के नभी स्लिवालों का चेहरा रात की तारीकी में जब चमकता था तो आप इतने सुन्दर थे इतने सुन्दर थे कि वो दूर से आते थे तो उनकी पेशा हमी जब चमकती थी तो हम अंदाजा लगा लिया करते थे ये चमकने वाली पेशानी सिवाए मुहम्मद के और किसी की नहीं हो सकती फजीलत का कि बाप में अगर एक दो ज़रीफ रिवायतों को शामिल कर लिया जाए तो ऐसी ऐसी रिवायते मिलती है कि अल्ला के नभी जम्मस कुराते थे तो आपके दातों की लाइट और आपके दातों की चमक से जमीन पर पड़ी हुई सुई भी लोग ढूंड लिया करते थे तलाश कर लिया करते थे ऐसी खुमसूर्थी थी किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी जो नजरों से नजरें मिला कर देर तक आप से बातें कर सके इतना रोब टबकता था आपके चेहरे से कि आदमी आँखों में आँखें डाल कर जादा तेर बात नहीं कर सकता था अब उपकर भूके हैं अब उपकर के साथ चले चले जा रहे हैं एक दर्वाजे को दस्तक देते हैं अंदर से एक औरत बाहर निकलती है उस औरत का नामे उम्म माबद अब इसलाम नहीं लाई मुसल्मान नहीं हुई है आपने देखा उम्म माबद को और उम्म माबद नह देखा मुहमदु ररसुल्लादू वो भी नहीं पैचान पाई कहने लगी बेटे मेरे दर्वाजे पे कैसे आना हुआ अल्ला के नभी का जवाब सुनी है मा, मेरे दोस्त को भूग लगी है अगर तेरे घर में खाने की कोई चीज हो तो दे दे वो अंदर गई किशन में जाती है और कहती है बेटे मेरे घर में पानी के सिवा कोई चीज नहीं है जो मैं तुझे दे सकूँ ऐसा कर थोड़ी देर मेरे घर पे आराम कर ले दूर से आया हुआ है तू मेरे घर पे आराम कर ले मेरे हस्बेंट मेरे पती मेरे शोहर जंगल गए हुए है शिकार करने गए है अभी शिकार का ताजा ताजा गोश्ट लाएंगे हम खाना बनाएंगे और तुझे चला देंगे मां इतनी देर हमारे पास नहीं है हम किसी काम उसे जा रहे हैं अच्छा ऐसा कर ये घर के आंगर में जो बकरी बैटी हुई है इस बकरी का दूद दोह कर पिला दे बुड़िया हसने लगी कहती है बेटे इस बकरी ने तो छे मईने पहले से दूद देना बंद कर दिया है अल्ला के नभी ने कहा मा इजाज़त तो तो एक बरतन ले आ मैं इस बकरी के थन में हाथ लगाता हूँ मैं भी तो देखूँ इस बकरी ने कब से दूद देना बंद किया है बुड़िया थी समझ गई बिचारे को यकीन नहीं हो रहा है भूका है ना यकीन नहीं हो रहा है मुझे जूटा समझ रहा है अंदर जाती है बरतन लाती है पकड़ाती है जा तू ही देख ले जा मुझ पर यकीन नहीं आता तो तू ही देख ले अल्ला के नभी आगे बढ़ते हैं जो बकरी अपनी मर्जी से खड़ी नहीं होती थी मुहम्मदु रसुल्लाँ ने जैसे ही कदम रखे वो बकरी खड़ी हो गई ओम माबद केती है इसको उठा उठा के ठक जाती हो तो उड़ती नहीं और आज अपने से खड़ी हो गई अल्ला के नभी ने उस बक्री के थन पे हाथ मारा पड़ा बिस्मिल्लाः बक्री ने ऐसे दूद देना शुरू कर दिया जैसे साबन मन के बहीने की बारिश हो रही है बरतन भर गया दूद कफक रहा है अल्ला के नभी ने अबुबक्र से का पियो फिर आप अल्ला के नभी ने भी पिया जो बचा बुड़िया से वा ले तू पी ले उस ने भी पिया कहा की बेटे अभी भी कुछ बच गया रख ले तेरा पती आएगा तो खिला देना आगे बनने लगे उस बुड़िया ने पीझे पकड़ के का बेटा मैं तुझे जानती नहीं हूँ कि तू कौन है लेकिन अब थोड़ी देर रुख जजब इतनी देर रुखी गया है मेरे शोहराने वाले है गोश्ट लाएंगे मैं बना कर तुझे खिलाओंगी अच्छा मां आज जाने दे हफते भर दस दिन के बाद जब लोटूँगा तो वादा है तेरे घर से होते हुए जाओ जाओ देखो बेटे वादा कर रहे है हाँ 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 चले गए मुश्किल से सौ कदम गए होंगे मुश्किल से सौ कदम उस बुडिया का शोहर अबू माबद घर में तश्रीफ ले आए हदीश की किताब में नक्षा देखिए अबू माबद घर में आया गोश्ट उसके सर पे लदा हुआ था घर में गुस्ता है गोश्ट की पोड़री उठागर रखता है उसको घर में खुश्बू महसूस होती है आज तक ऐसी खुश्बू इस घर से नहीं आई उसने जैसी सर उट से गोश्ट की पोड़री उटाकर रखी जमीन पर उसकी नजर बकरी के थन पे पड़ गई बकरी के थन से अभी भी एक एक बूंद दूद की टपक रही थी बकरी के थन से टपकता हुआ दूद और घर से आने वाली महक और खुश्बू को सून कर चीख पड़ा अभी इस राहा से गुजरा है कोई अभी इस राहा से गुजरा है कोई कह दे दिये शोखी नक्ष़ पाकी ओ होप माबत जमीन पर किसी भी जानवर के पैरों के निशान ये बता देते है कि यहां से चीता निकला है शेर गया है हेरन गुजरी है हाथी गुजरा है इस घर से आने वाली खुश्बू और बकरी के थन से टपकने वाला दूद ये बत लारा है इस घर में भी कोई रहमतों वाला आया था इस घर से भी कोई बरकतों वाला गया है वरना दूद एक एक कतरा न टपकता एक घर से खुश्मू ना ती आये उम्मे माबत बता कि वो कौन था जवाब दिया पता नहीं कौन था आया था भूका था खाना मांग रहा था हमारे पास कुछ नहीं था उसने का दूद पिला दे मैंने का बकरी ने दूद देना बन कर दिया केने लगा बर्तन दे दे मैंने बर्तन दे दिया उसने बकरी के थंस हाथ लगाया बगरी ने दूद देना शुरू कर दिया अरे जाते जाते वो ये भी कह गया कि जब तक ये बगरी जिन्दा रहेगी दूद देती रहेगी बस अभी निकला आए सो ड्योड सो कदम दूर गया होगा जाओ जल्दी उसको लेकर आओ गोश्ट आ गया खाना बनाती हूँ उसको खिलाओ महमान ता हमारा अबू माबद घर से बाहर निकले दोड़े तेजी स्पीड में गए फिर लोड़ कर वापस आ गए कहने लगे उम्मे माबद तुमने ये तो बतला दिया कि वो कहा सौडेर सो कदम दूर गया होगा लेकिन ये तो बताया नहीं कि उसकी शकल कैसी थी उसकी आखे कैसी थी उसके काल कैसे थे उसका सीना कैसा था उसकी आखे कैसी थी उसकी नाखे कैसी थी उसका रंग कैसा था हम उसको पैचानेंगे कैसे ओ, उम मापत, बता थो सही कि उसकी शक्ल सूरत किसे मिलती जुलती थी कहने लगी अबू मापत, इतना रॉब टपता है उसके चेरे से आँख मिला कर देखने की जुरत नहीं होती है एक मरतबह कोई देख ले, तो दुबारा देखने की ताकत नहीं होती है इतना रॉब इतना जमाल, इतना दबदबा उसके चेरे पे टपता था मुझे नहीं मालूम कि उसकी आँख कैसी थी, मुझे नहीं मालूम कि उसका चेहरा कैसा था मुझे नहीं मालूम कि उसके गाल कैसे थे, उसका सीना कैसा था पस मैं इतना जानती हूँ कि वो रोशन सूरज की तरह चमकने वाला था तुम्हें जो सबसे जादा खुबसूरत नजर आए तुम्हें जो सबसे जादा खुबसूरत नजर आए जिसकी पेशानी जिसके गाल जिसका चेहरा चांद की तरह चमक राओ उसी को पकड़ ले आओ वही हमारे घर आया था वही हमारे घर में खैर और बरकत के दर्वादे खोल कर गया है उम्म माबद ने कितना अच्छा नक्षा की चाए कि उसकी आँख कैसी थी नहीं मालूम उसके गाल कैसे थे नहीं मालूम सबसे जाता चबकने वाला था हमारे घर को रोशन करके चला गया ये खुर्सूर्ती थी जनाब मुहम्मद रसूल्लाः सलल्लाः लिहीं मुस्वाद की हम अपने समाज सुसाइटी पर नब डाले सीरत तयबा के न उसूलों को सीखें और पहें और समझे हमारे नबी सलल्लाः सलल्म ने हमें उठने बैठने लेडने सोने जातने खाने पीने दुनिया में जितने भी काम हमें पढ़ते हैं कोई एक चीज़ बताओ कि जिसमें रहनुमाई नकी इसलाम एक मजभब है इजम नहीं इसाई एक इजम है यहूदी एक इजम है हिंदू एक इजम है इसलाम इजम नहीं है इजम का मतलब होता है जिसमें कोई बाउंडरी नहों और इसलाम का माणा होता है मजभब का माणा जिसके अंदर बाउंडरी हो आप हर चीज़ नहीं खा सकते हैं आप वही खा सकते हैं जिसकी इजाज़त दी है इसलाम आप हर चीज़ नहीं पी सकते हैं आप वही पी सकते हैं जिसकी इजाज़त दी है इसलाम इसलाम एक लाइन खीचता है लाइन के इस तरफ आप जब तक हैं सेफ हैं कबड़ी खेली है जबी आप देखी तो होगी कबड़ी एक लाइन होती है जिसको हम पारी बोलते हैं पारी एक लाइन खिची है लाइन के उस तरफ वो टीम लाइन के इस तरफ दूसरी टीम जब तक इस लाइन के इस तरफ हम हैं हम सेफ हैं वो उस तरफ हैं वो सेफ हैं उस टीम का आदमी लाइन को किरोस करके जब हमारे पास आ गया लाइन किरोस करके जब हमारी हद में आ गया कबड़ी कबड़ी कहते हुए तो हमें अख्तियार है उसको पकड़ने का हमें अख्तियार है उसको धपड़ने का हमें अख्तियार है उसको अरेश्ट करने का क्योंकि उसने अपनी हद को क्रोस कर दिया हमारी हद ने हुजाया हम जब तक पारी के इस तरफ हैं सेफ हैं और जब पारी के उस तरफ चले गए, तो हम सेफ नहीं हैं, हमने अपनी हद को किरोस कर दिया है, उनको इक्तियार है हमें पकड़ने का, उनको इक्तियार है हमें दबोचने का, क्योंकि हम उनकी सरहत में चले गए, इसलाम कहता है, हमने खाने की, उड़ने की, लेड़ने की, ज जलने फिरने की शादी बया की एक पॉंडरी बनाती है, एक लाइन खीचती है, जब तक कुम इस लाइन के अंदरो में पूज़ो। फलाटा तदूहा, आइमान वालो। हद से आगे मत बढ़ना, लाइन क्रोस मत करना। हलाल चीज हलाल है खाओ। हलाल चीज भी हराम हो जाती है अगर आपने महनत नहीं की और हराम कमाई से कमाई सोचीए, ये एक कुर्ता सौ रुपए का मिल रहा है और कुर्ता पहन कर हमें नमास पढ़ना यीद की 99 रुपया 99 रुपीज 99 रुपए हमने महनत से कमाई हैं रिक्षा चला के कमाई हैं तोटो चला के ये रिक्षा चला के हमने कमाया है लेकिन कुर्ता तो सो रुपए का है एक रुपए भी कम नहीं कर रहा है और उसमें एक रुपए हमारे पास हराम का था एक रुपए हराम का 99 रुपए हलाल के महनत के एक रुपया उसमें हराम का मिलाकर हमने कुर्टा खरीद लिया 99 रुपय मेहनत के होने के बावजूद एक रुपय ने पूरे के पूरे 99 रुपय को नापाक कर दिया है अब 100 रुपय का वो कुर्टा जिस पे सिर्फ एक रुपया हराम का लगा है 99 हमारी मेहनत का जब तक हमारे जिस्म की उपर रहेगा जब तक हमारे जिस्म की उपर रहेगा अल्ला की गसम हमारी एक भी नमाज कुर अल्ला के यां कबूल नहीं जब तक वो कुरता हमारे जिस्म पर रहेगा एक भी नफर्स कबूल की जाएगी नफिल कोई अबादत अल्ला के यहां कबूल नहीं की जाएगी जबके 99 रुपे हलाल के है खाने पीने के मामले में हम कितने मौत आते हैं सोची एक खजूर था अबस जिसको हदरत अबुबग सिद्धीक ने खा लिया था घुलाम लाया था बाद में खुलाम ने बताया जानते हो क्या था मैंने तो कहानत गशी ती किसी आदمी की बीबी को देखर मैंने कहाधी होगा जबके मुझे मालूम नहीं ता लड़का लड़की तो अल्ला को मालूम है क्या है मांके पेड़ में लेकिन आज उसको लड़का ही हुआ है तो वो खोशी पे देखे गया की देखिए आपने बताया ता लड़का होगा आज लड़का ही हुआ है तुम तो बहुत पहुचे हुए हो अज़रत अबुब फक्र सिद्धीक ने का अच्छा तुम ने मुझे वो खजूर खिला दिया कहां पानी लाओ पानी पीते और तीन उंगली डाल कर कह करते थोड़ा सा निकला फिर पानी पीते और उंगली डाल कर कह करते थोड़ा सा निकला पानी पीते और उंगली डाल कर कह करते थोड़ा सा निकला होगा एक खजूर वो भी धोके से खाया था उसको भी निकाल दिया यहां नमास पढ़ रहे हैं साथ माशा अलला पूछो मत नमास पढ़के हम निकलते हैं दाड़ी पर आप फिरते हुए हूँ ऐसा लग रहा जैसे अल्ला पर हम बहुत बड़ा इहसान करके आए हैं अल्ला की कसम जब तक हमने माले हलाल ना खाया और हराम माल हराम लुकमा ना छोड़ा तो अल्ला की आमारी एक भी अबादत कबूल नहीं होगी हदरत आईशा फरमाती है कि अल्ला के नभी ने फरमाया तुम्हारी कमर कमान की तरह जुक क्यों न जाए यानि तुम बच्पने से लेकर बुढ़ापे तक नमाज पढ़ते चले जाओ और बुढ़ापे में कमर जुक जाती है अगर तुम्हारी कमर कमान की तरह जुकी क्यों न जाए यानि नमाज पढ़ते पढ़ते तुम बुढ़े ही क्यों न हो जाओ अल्ला रब लालमीन तुम्हारी नमाज उस वक्त कबूल नहीं करेगा जब तक कि तुम हराम लुकमा खाना नहीं छोड़ोगे हम सोचे हमारा उचना पैठना लेटना सोना जागना खाना पीना क्या है इसलाम ने एक बॉंडरी हमारी बना दिये हमें उस बॉंडरी के अंदर रहना है हर चीज की एक लिमिट बता दिये ये करना है ये नहीं करना है ये करना है ये नहीं करना है तथस दुशंभल गिरा में सोत सुआ जी हुजात है मंगला चार रे बहुला पापिता भीबजित जता इतने पाप हो रहे होंगे कि उन पाप को नाश करना मिटाना बड़ा पुश्किल होगा ऐसे दाउर मैं इतकलो का प्राइजरे शूखर कर मिड़ी धर्मत तरारा ए सत्वेन भगवान उत्रश्यती जब कलियुग में पूरे के पूरे मानो जाती जानवर बन चुकी होगी जानवर जैसे एक जानवर को जानवर की फिकर नहीं होती है समंदर में मचलियां अपनी पच्चों को खा जाती है भूक लगने पर एक जानवर अपनी पच्चे को मार के खा जाता है ये जबाना आ था उस जमाने में मुहम्मदु रसुल उल्ला जब आए तो यही जमाना था कि बाप अपने घर में पैदा होने वाली अपनी बेटी को ही जिन्दा दफन कर दिया करता था जिन्दा कार दिया करता था बेटी को बेटी नहीं समझता था पैदा हुई जिन्दा रूख आप जाती है, जिन्दा सोचिए तो सही कि उस बेटी को, उस छोड़ी थी बच्ची को जब सभी खो दी जाती होगी और वो भी हाल की बच्ची को नहीं कि आज पैदा हुई कल दफन कर दो नहीं जब वो चार साल की हो जाया करती थी चार साल की उस वक उस बच्ची को ले जाया जाता था सीरत की किनाबे पढ़िये तो आपको पता चलेगा चार साल की बच्ची को नहलाया जाता था धुलाया जाता था साफ किया जाता था मेकप किया जाता था उसको नए कपड़े पहनाए जाते थे और कहा जाता था बेटी हम तुम्हें मेले मेले कर चल रहे हैं मेले मेले कर चल रहे हैं तैय शुदा वक्त की उपर उस बच्ची को लेकर जाया जाता माँ उस बच्ची को नहलाती जाती और रोती जाती और बच्ची कहती जाती माँ तुम रोती है क्यों, हम तो अपू के साथ मेले में जा रहे हैं, शाम को हम वापस आ जाएंगी, लेकिन मा को मालूम है कि बेटी तु जिस जगे जा रही है, ये ऐसी जगे है कि जहां से वापस आना मुश्किल है, ना मुम्किन है, तु वापस नहीं आ सकती, लेकिन बिचारी वो अपनी बेटी को बता भी नहीं सकती, समाज में दस्तूर, पैदा होने के बाद नहीं, चार साल की हो जाने के बाद, कहला दुला करना, एक अपने पहना कर, बाप उंगली पकड़ कर अपनी बेटी को लेके जाता, पहले से कबर खुदी हुई रहती, एक गध्धा बना ह हुआ होता, बाप कहता कि बेटी, ये मनजर बड़ा खदरनाक हुआ करता था, बाप कहता बेटी, जरा इस गड़े में जाक कर देखो, इस कबर में जाक कर देखो, तुमारी अम्मी नजर आएंगी, छोटी सी चार साल की बच्ची, अपनी अम्मी को देखने के लिए, उस बड़े में जाकती, पीछे से जालिम बाप, हाथ का इशारा करता, धक्का देता, और वो छोटी सी चार साल की बच्ची, उस गड़े में गिर जाती, और फिर ये मिट्टी देता, उपर से वो हाथ चलाती, अब वो ये क्या कर रहे हैं, और पूरा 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 जमीन पे पाट देता, आखरी आवास तक रुखता, कि कहीं जिन्दा तो रही है, और जब उसकी आखरी चीप भी निकल जाती, बंद हो जाती, आवास नहीं आती, तब वो बाँ से चलता, और आकर समाज में, सोसाइटी में, महले में, गाओं में आकर, फक्र के साथ जान करता, आज म उसको इनाम दिया जाता था, मेरे प्यारे साथियो, ये जानवरियत, ये हैवानियत की, एक रसम थी आरफ की जर्जमीन पर, जुओ तो एतना खेला जाता था, कि जुओे की अंदर लोग जब रकम हार जाते थे, तो मकान लगा दिया जाता था, मकान जुओे में हार जाते तो वो भीबी जुए में लगा दिया करता था और जब भीबी जुए में हार जाता तो वो अपनी ज़वान बेटी जुए में लगा देता शराप का हार तो यह था कि जब बच्चा आरफ की अंतर पैदा होता तो हमारे या माँ उसको सबसे पहले अपना दूद पिलाती या उसको शहद चटाती हमारे या का दस्तूरी है कि माँ अपने बच्चे को या तो शहद चटा देती या अपना दूद पिलाती लेकिन आरप के अंदर जब बच्चा पैदा होता तो उसके हलक में सबसे पहले शराब की खत्रे डाले जाते शराब की बूनें डाली जाती ये इस बात का इशारा था कि बेटा बड़े होकर तुझे अपने बाप के नक्षे कदम पर चलना है इसी शराब की अंदर जीना है इसी शराब की अंदर मरना है ये शराब जब बच्चा पैदा होता तो सबसे पहले उसके हलक में शराब के खत्रे डाले जाते उसकी रगों में सबसे पहले जो छीज़ दोरती थी वो शराब के खत्रे हुआ करते थे धीरे धीरे बड़ा होता जाता शराब परवान चड़ती जाती यहां तकि एक आदवी जब खाना खाने के लिए बैटता था तो पानी की जगे पर शराब की बोतल रख लेता था खाना खाता जाता और शराब भी पी कर उस खाने के लुकमे को हलकि नीचे उतारता जाता शराब उनकी रगों में ऐसी दोड़ती थी कि शराब के नशे में वो किसी के जानवर को कतल कर दिया करते थे उसका कलेजा निकाल कर किसी को दे दिया करते थे शराब के नशे में बहुत से तो ऐसे थे जिनोंने अपनी बेटियों तक का हाथ पगड़ लिया था बेटियों तक का हाथ पगड़ लिया था शराब से खुरमत का इलान के बात उनको बताया गया कि देखिए उन्होंने का हां हमी थे जिन्होंने शराब के नज ander में अपनी बेटी का हाथ पकड़ लिया था और हम उसको कमरे में ले जाने लगे बीबी और बेटी में अनतर ही नहीं कर पाए शराब बेटी और बीवी के फरक को मिटा देती है शराब माँ और बेहन के फरक को मिटा देती है मेरे भाईयो अगर हम और आप में से कोई आदमी शराब पीता है तो याद रखना वो शराब उसकी बेटी और उसकी बेहन और उसकी माँ के पहचान को खतम कर रही है और एक दिनाएगा कि शराब के नशे में इंसान अपनी माँ बहन बेटी की इज़त वाबरू से खेलेगा खुद आल्ला के नबी सल्ला सल्लम ने फरमाया लायातियन नाला उम्मती माताला बनी सराइल हजबन नाली बिन नाल जैसे पैरों में दोनों जूते बराबर बराबर पहने जाते कोई छोटा और बड़ा नहीं होता दोनों बराबर होते हैं उसी तरह मेरी उम्मत और बनी सराइल दोनों बराबर होंगे कोई फरक नहीं होगा मेरी उम्मत में और बनी सराइल में अगर बनिसराईल में कोई अपनी मा के साथ ऐलानिया जिना किया होगा बनिसराईल में किसी ने अपनी मा के साथ ऐलानिया जिना किया होगा तो मा ताला बनिसराईल ला यातियन अला उम्मती मा ताला बनिसराईल तो मेरी उम्मत में भी ऐसा होगा मेरी उम्मत में भी ऐसा होगा कि एक शफ्स अपनी माँ के साथ ऐलानिया जिना करेगा अपनी बेहन अपनी बेटी के साथ वो ऐलानिया जिना करेगा चौराहे पर गू काला करेगा अपनी माँ अपनी बेहन अपनी बेटी के साथ और इसकी जिम्मेदार होगी यही शराख मुबाइलों पर आजकल टीवी ओपे कौन देख रहा है आजकल मुबाइलों पर देखी जा रही है यह सारी गलत चीज़ नहीं गलत तस्वीरें गलत फिल्में यह चीज़ें जिम्मेदार होंगी नौजवानों के हाथ को मा बेहन और बेटी के गरीबान तर ले जाना की हम है का है बैहकी पढ़िए और सुरंदार्मी का मनज़र देखिए एक सहाभी अल्ला के नभी के पास आती है और कहती है अल्ला के नभी मैं मस्जद में नमाज के लिए जाती हूँ आपने का जा सकती हो उसने का मैं चादर यानी बुरका उस जमाने में बुरका नहीं लंबी चादर हुआ करती थी मैं चादर जरा लंबी पहनती हूँ आपने का ठीक करती हो उसने का कि जमीन से रगड़ती हुई हमारी चादर जाती है आपने कब चादर इतनी नीची होनी चाहिए उसने का एला कि नभी कभी कभी बीच सलक पर गंदगी पड़ी होती है लेटरीन पड़ी होती है नापाकी पड़ी होती है अगर दाएं और बाएं मर्द बैठे हो मेरे दाएं भी मर्द और बाएं भी मर्द बैटे हो तो मैं दाएं से नहीं गुजर सकती बाएं से भी नहीं क्योंकि दोनों साइड में मर्द बैटे हुए है बीच में गंडगी पड़ी हुई है तो क्या मैं अपनी चादर को थोड़ा सा उपर कर लूँ होता ना जैसे रास्ते में कीशल पड़ी हुई है तो हम और आप थोड़ा सा लंगी उपर करते हैं और आगे बढ़ जाते हैं करते ही हैं हमारी मा बेहने थोड़ा सा साली उपर की और आगे बढ़ गई ताके भीग न जाए जाए तो उस औरत ने उस सहाबियां ने कहा आयल्ला के नबी रास्ते में गंदगी पड़ी है दाएवाएं मर्द बैटे हुए हैं तो क्या मैं थोड़ी सी चादर उपर करके गंदगी को किरॉस कर लें गंदगी को फांद जाएं और फिर चादर नीची कर सकती हूँ आपने कर नहीं बड़ा असान है जलसों में जलेबी खरीदी फिर रही है और चूड़ियां खरीद रही है और सडकों पर हम और आप धूम रहे हैं मुझे याद नहीं पहले मैंने मिसाल दीती या नहीं दीती पिछले जलसे में आज का मन्जर तो ऐसा लग रहा था कि जहां लड़कियों की भी उड़े दुकान पे उससे दस गुना लड़के अच्छा ऐसा नहीं लग रहा है आपको जैसे एक कुतिया के पीछे ददस कुत्ते लगे हुए अब हसते हैं मिसाल पर हया तो हम ने और आप में जब रह नहीं गई तो कुरान भी दो जानवरों की मिसाल देता है अलाएक काल अनाव बलहु अजल ये चौपायों की तरह है बल्के उन से भी जादा गए गुज़रे क्या कुरान ने चौपायों की तरह हमें नहीं कहा है क्या अल्ला ताला ने चौपायों की मिसाल चौपायों से नहीं दी उलाईक अकल अनाम ये चौपायों की तरह हैं बलके उन से भी जादा गए गुजरे तो चौपायों में तो कुता भी आता है और जाहिर है उसमें सुवर भी आता है वो कोई और होंगे जो कहते होंगे सुवर मत कहो सुवर कहने से 40 दिन जबान गंदी रहती तुम्हारे बाप का फत्वा होगा नहीं मानता ऐसे फत्वे को ऐसे फत्वे मुल्ला मौलवियों के मेरे पैरों के जूते के नीचे अरे सुवर को सुवर नहीं कहोगे तो क्या कहोगे P.I.G. साथ? कुत्वे को कुत्ता नहीं कहोगे तो क्या कहोगे D.O.G. साथ? अरे सूर है तो है? और अरे गुरान मिसाल दे रहा है उलाई का कल अराम ये चौपायों की तरह है बलके उनसे भी ज़्यादा गई गुजरे है चौपायों में सूर भी शामिल है और कुत्ता भी शामिल है अगर हमने ये कह दिया कि ऐसा लग रहा है जैसे एक कुत्या की पीछे दददस कुत्ते तो आपको बुरा लगता है बुरा ही लगता है तो भूद क्यों रहे हो यही जिम्मेदारी होगी यही चीज़ें जिम्मेबार भर बनेंगी अल्ला के नभी कहते है नाइ तुम चाधर ऊपर नहीं कर सकती हो उस ओरस ने कहा फिर प्र क्या करूं अल्ला के नभी कहते है चाधर को नीचे ही रहने दे और गंदगी की उपर से निकल जा उसने का एल्ला के रसूल क्या मेरी चादर में लेठी नहीं लग जाएगी गंड़गी नहीं लगेगी आप नका बिलकुल लग जाएगी का एल्ला के रभी मैं मस्जद में उसी चादर को ओड़कर नमाज पढ़ती हूँ जब उसमें गंडगी लग जाएगी तो मैं नमाज कैसे पढ़ूँगी मैं मस्जद में भी जाने की बाद चादर नहीं उतारती हूँ जब हम उस गंडगी को किरोज करेंगे और उसमें गंडगी लग जाएगी तो फिर मैं उस चादर गोड़ कर नमाज कैसे पढ़ूँगी अल्ला के नभी फरमाते हैं कि तुम उस चादर कोड़ कर नमाज पढ़ लेना तुमारी नमाज हो जाएगी कहा ल्ला के नभी गंदगी लगी रहेगी फिर कैसे होगी फरमाया नहीं उसमें गंदगी नहीं लगी रहेगी क्योंकि जब तुम उस चादर के ऊपर से गुजरोगी उस गंदगी के ऊपर से गुजरोगी तो चादर में गंदगी जरूर लगेगी उस वक्त चादर तुमारी गंदगी से गंदी हो जाएगी लेकिन जब तुम आगे बढ़ोगी उस गंदगी को किरोज करके जब आगे बढ़ोगी तो जमीन पर पड़ी हुई पाक मिट्टी से तुमारी चादर रगल रगल खाएगी तो रगल रगल कर चलने की वज़े से वो मिट्टी उस गंदगी को पाक कर देगी तुम्हारी चादर को पाक कर देगी जमीन पर पड़ी हुई पाक मिट्टी से तुम्हारी चादर पाक हो जाएगी थोड़ी सी चादर उपर करने की भी इजाज़त नहीं दी कैसी हमारी हिमतें हैं और हमारे कलेजे को सलाम कितना बड़ा दिल और गुर्दा है कि हम जलसों के अंदर भी लिपिश्टिक लगा के आ रहे हैं मेकप पर के आ रहे हैं जलसों में बैठने का नाम नहीं बाजार घूम रहे हैं और अपने बच्चों को खुमा रहे हैं और कितने तो ऐसे हैं जो मुबाइल पर बात करके आए होंगे कि हाँ फला जगे मिलेंगे जलसे में आईए आज तो तुम्हारे अबू भी भेज देंगे पापा भी भेज देंगे जलसे के नाम पर कौन मना करेगा कितनों तो ऐसे होंगे जिनों ने मुबाइल पर पहले से ताइम भी फिक्स कर लिया होगा और मिलने की जगे भी फिक्स कर लिया होगा कमा थुदी इंतुदान जैसे तुम कर रहे हो ना दूसरों की बेहनों के साथ याद रखना तुम्हारी बहनें भी प्लानिंग बना चुकी हैं दूसरों से दिलने के ये तो कर्ज है ये तो वसूल होना ही है ये वो गंदी सबक है जिसकी आखिरी मंजल आपका दर्वाजा है आप जिस लड़की के साथ जिना करने जा रहे हैं मू काला करने जा रहे हैं हकीकत में आप उसके साथ जिना नहीं कर रहे हैं आप जिस रास्ते पे चल पड़े हैं अप इसकी आखरी मन्जिल आपका घर है आपका घर आप दूसरों की बेहनों के साथ ऐसा करोगे इसका दर्वासा आपके घर तक जा रहा है पुरान करीम ने इसको गंदा काम के साथ बहुत गलत रास्ता भी कहा है क्या कहा है फाहिशतं वसाआ सबीला पुरान ने इसको साआ सबीला कहा है ला तकरब जिना इन्नहु कान फाहिशतं वसाआ सबीला जिना के करीम मच जाओ इसलिए कि ये बहुत ही गंदा काम है और बहुत ही गंदा रास्ता सबील का रास्ता यानि ये इतना गंदा रास्ता है कि तुम जा रहे हो दूसरे की बेहनों बेटी के साथ जिना करने है लेकिन जिस रास्ते पर तुम जा रहे हो ये हकी करने है तुम्हारे करने है तुम्हार प्रवारियों ने च्रमिया ओए कि जूओं हमारे महाशने में बतपकी हमारे महाशने में और यामियक हमारे महाशने में सूद और ब्याज गरीभी । नाजाइज पाजस नाउसुच एक हजार जेना है और एक बन्य की बाद फंतरस उसकों पएज़े हैं अर्रिबा इस्नान युस्भून अबाबन वَ अन्ना हम इस्वुयतिया मिर्जुनि कि उम्भूधू एकने माचा के रफाद है अल्ला के अबिसुनला सब्सक्राइब करवाते हैं सूद भी बहुत्तर दर्वाते हैं इसना आईए वसक्तून अबावन इसना जो सब्सक्र सब्सक्राइब कर दर्वाते हैं सब्सक्राइब कर दर्वाते हैं वं इसका रखता तरमादा , उसका सबसे हलका तरमादा , तो क्या है ? बाद का दर्माजाएं सबसे हलका दर्माजा निसलू इत्यान रज्यूम्म हूँ एक लरके का अपनी माँ के साथ जिना कर दो इस सबसे हलका दर्माजा है इसके बाद और दर्माजे रे उस्तिभारी है सबसे हलंसा हलका लाई है कि ऐस्तिगा क्या कुछ इस र Бादने का मैं समाजा समय वालों आये गाओं वालों में जो लोग लोग रहे हैं वह ही बनाँगारों मुहाले दे जाने वारो जिस तरह यह काम-दथी नजर के तुम देखते हो कि एक लाटा परी मां के साद से ना करे तुम उस्कों घंदी नजर से देखते हो अगर तुम्हारे सुट में कोई सूथ खार आए मुलान कुर्बानी का पहला है हैं हमारे किर्वानी हो जाएगे हैं एक हसार किसी से कर्स लेके हम आए हैं यदिनक कर्स देने की नियत है आपकी और आपके तुड़ार किया है अब आपके तुड़ार कि तुड़ार कि नौकरी करते हैं और बैंक में नौकरी करते वाले की तुड़ार को रही नहीं हो जाएगी नौकि अब्रदी ने साथ हो माया लालाहु अला आकिलत ना आकिले विदा वबुगियाँ अल्ला की लानत हो सूद खाने वाले पर सूद खिलाने वाले पर वगातिवाहु सूद लिखने वाले पर सूदो लेने वाले की भभाही देंने वहों पर व्ठाहु भूत होंु। वथत उम्री सुचिवाँ दिखने वाले वाले। इस तब रहा रहागे हैं, बैए कि ने क्या रिखा जाता है। जर्जी साथ ने एक लगव पह है जबा किया। कि प्रसंज में ऐस में खीर और या है म्लबल्द सुन्यों गर्फट है आ करना तो चुछ का रिंग किया कि अग्वार्य का थंग जो पह चेजिन कें मुहराम का वाद में उतना पुलिकारी हो गें बने बता मैं तरी दुआ सुनों तो कहां पे सुनों मैं तरी दुआ कबूल करूं तो कहां पे करूं हमारे समाज में हमारे कुमारे के रखान है यह आद मुपायश करें आपका है ने कुई जिस्ता से नवाय रिपा उनको इसको पाल से लिए चीज मड़े को पैल से पिदाये उसको गए आप तरुपे लगे कि वाई की इसकी आए सी ख़ाब हो गई है इसका चलाव को तो कि रहा है आपके देने पास तुरुपे लगे चार तुरुपे में ड़न हो गया आप ने अगेंचे सेंगे चार तुरुपे लगे उसके नाजी करके उसका मुपायल बढाया लेकिन यह चार तुरुपे जो आपके पास आए हैं अल्ला की लगे तो तो अब हराव है इसका एक रुजमा भी आपके अगें गारे चार लनिगेंचे नाजी नाटी लिए है वहाँ है वहाँ है और सभी सीटाही हम घ्रसके इनाप कर घ़े भी हैं किया हैं किया है cura जिन्वाप नापका साँ इसको ताभी सिर्धा आप इसका जाए हुआ हमारे एक भी अलिया लिए आम यह अग्या आः तो बहुत वासा है जिन्नात का और इस के कपड़े उतार कर पी उपर और यहां से लेके यहां तक जाख्राम से इसकी उपर दुआ ड़की और एक मस्जद के इमाम ने मस्जद के बुद्रे में उस और को नंधा करके उसकी जिसकी उपर लकड़े के कलम से जाख्राम भोल कर उसकी बुद्र आए देशिए मुला न साथ हमारे प्रोस्ब लिगात्री की उपर आपको बेर कर्पिशन ख़ता है हम चाहते हैं कि मेरी उपर जाए उसकी बंद हो जाए और जब जिस साफ में डखी है किमान ख़त्री की उसकी बुद्रान के साम में रात जाख में राते है तो से कशवा के पर लिगात्री की ओग़िए थे या इस पर आए थे के हैसी ख़ताए कि प्रोस्गे लिगजए ज़ाए ते प्रोस्गेस भालोली में जुकला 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 जलें जहां एसे कठमंडा आपको इसके बिखाएगे हो कि जो आपके पुछिटिट नहीं हो सकते हैं जहां इनकार बदो जाएगी इसके इसना चल जाएगी कि ऐसे जहां मिले उनको बुट्टी चुई से चाटाएगी सौट जदे मालो रेग गिरो यह कौंप कर रहे हैं कौंप की विद्यट क्यों रहे हैं नाक शुना कर रहे हैं इसलाव पाँध वक्ती नमाँ बताता लै पाँध वक्त नमाँ आप पढ़िय है तो आपकी दूजी रोटी में कभी बद्रख़त लाएगी क्योंकि जब आप नमाँच पढ़ेंगे तो आप रुबद करेंगे सज़ा करेंगे दो सच्टों की पीश में बैठेंगे तुमा की दुआ भी पढ़ेंगे अल्लाहुम्म फिरली वरहंडी वहद्मी वाद्मी वाद्मी वरुजुपनी जबार रिस्क की दुआ मांगेंगे तो ऐसा होई नहीं सकता कि अल्ला ताला आपको रिस्क ना दे दिन भर में पाच वक्तान दमास पर है वर रिस्क की दुआ मांगे और अल्ला को रिस्क ना दे बनाया वामे ये लबत दे इसाफ वहत्मू जो अल्ला पर होदा करवे अल्ला उसके लिए काफी हो जाता है वामें जमिल्ला है जान्त हुमा रजा वायर्सुद्धों गुमिल आईस्वला या बजान अल्ला ते जरुक जो अल्ला से जड़ता है और यहां से बिसकता है मेरे प्यारे सापियों गहोई कीजिए यह आरे अल्ला की लबीगे जमाने में ये दसकूर था कि नहीं कि भीके मात लाट कि जाएं निभी सुनिया किहुत्त कर थे very ख्लिज साथ और निभ्र कि पहांता की फुरान में आयցके प्रटा नाजि ने होड़ा लुए कर ने किनारे भीवारों से चिपक करच्थी थी एंसा लगता था कि भीवारों से रगः खाने जिवारों से जिपक कर चल दी थी और मरतों से उतना साथ दूर रिपी थी इस सहाभी तो अलाव दी नमी ने रिष्टे के लिए एक सहाभी के घाने जा कि चाहूं तो तो घर में के लड़की है उस लड़की को तेक करो अगला पसंदा चाहिए तो मैं उस नऱ्की का निकान कुमारे साथ करनाग जाए हो व तो सहाभी उस घर में जाते हैं जराव सेंग में तर्वाव दिम्यत में हैं लेंदे उस घर में सहाभी मौण जाए है उस थे जर्मारा की पूछा क। तुम कैसे आ remo हो उने जवाब दिया मुझे लागी नवी से मुहांत हुआ रसुन अन्याद में पेड़ा है इस घर में इस इस नाम की लड़की है अल्दा के नभी उस लड़की के साथ प्रविका करना चायते मेरी शादी करना चायते इसलिए हैं कि नगर में उस लड़की को देखे ने के लिए आ रहा हूँ और कि रोड़ से आवाज आती है उस लड़की ने जवाब किया वो लड़की मैं ही हूँ मेरा नाम ही यही है जो तुम ने लिए है लेकिन याद रखो मैं दर्वादा खौँ में से पहले हाँ को अल्ला का वास्ता देती हूँ अल्ला की चसंदेती हूँ अगर आख तो अल्ला के नभी जवाद्य मुहनतु अदू असलिए बेढ़ा है और मेरे साथ Allah के नभीयां की शाधी करा कर वाद चाए तो मैं दर्वादा खोड़ गई हूँ लेकि या करना अगर अल्ला के नबीने नहीं कहा है और तुम मुझे देखने के लिए हो या मेरा चेहरा देखना चाहते हो और तुम्हें अल्ला के नबीने नहीं भेजाए और मैंने दर्वादा खोड़ दिया है और तुम्हें मुझे देख लिया तो प्यामत की दिने इसका हिसाब होगा मैं अल्ला की यहां तुमआरा दर्वान पपड़ लूगी क्योंकि मेरी शक्त तुम्हारे यह देखना हरा है मेरा तुमसे परता है परता फोलगाने की बास मेरी शक्रात पर किसी नहीं देखी उसमें का लागी तो चिब मुझे अल्दार की नभी ने भेचा रहे उस और उस गड़की ने करमादा खोड़ लिया और का एक नज़र को तो मुझे देख सकते हो मैं चेहरा देख लो फिर उसमे अपने हाथ की हगे लिए क्यों करके दिखा दी बस कहा हाथ की हगे लिया चेहरे के लावा कोई और चीज़ देखने की जागत नहीं है इसलिए इस सिज़ा तक मैं अब तुम्हें कुछ नहीं कहा सकती तुम्हारा जो भी वाइस करो अल्ला की नभी जनाने मुहांदा को बता देना ये तुम्हें बत्द भूद दुद हुआ नहीं हूँ इसका जवाब भी अल्ला के रस्की ने लेना ये कहकर उसके आपका दर्वासा ठत कर दिया ये ठीक करकर हमारी बहने हमारी पेंटिया हमारी कौन की माने मेरे भाई यो जो घ़ल के दर्वादें मन्त अप्रक्षित को अल्ला की नवीन भीड़ा अखोष अप्रक्रों लेकिन अगर नहीं भीड़ा और अचुम पर शक्रत देखने आए हो तो क्यामर के दिरुदें घ्रीवां को अब हमारे बेरे क्या जबाते हैंगी हमारे माई क्या आप्रिक सुपनी सर्फ कर ने वाली वाल्साइब के बाता है तुम्हारी बेटी है यॉआट नॉआट कैसे चाहरी है जिनमेदार बात है दो पेस्बुक और वाट सुप कैसे इंस्टार्ल कर लिया तुम्हारी बेटी में इसका बातों देड़ा होगा प्यामत की देखे मेरे प्यारे साथियों एक बाती निग्राणी की चीज़ है वाटी cuma के दौआ मान की दौआ मान की है सर्वियों के स्पाइल के लिए ज़ाव के लिए जि culkan hu मांस तबहभने बैटी उलिए सो निगरी है रो लेगी है गुल की जा रही है कि लिगरानी इस बार पीसे बड़ा है इस सहाथिया के राप ने आपके आपने क्या सीखा सूद और ज्यासबारी हादीस ने आपने क्या सीखा अल्ला की नभी स्राओंस ल कादीस नंगा याकु नहोता ब Southern जन्या जन्याप झादीस ने जन्ये ठाल एक धिरहंग खाना सूद और गो सूद का एक दिरहं खाना इस हाल में प्यार दिंगार की लिसी फूला इस तो मालूम इभी व्याद है धिर्बी जानुच सूद का एक उप्या का राफ घुर्भाना आशब्सक्रान सिस्क्रासीना सिप्षथरासीन यह शड़ीम जिनाता जर्शार सफ़त है। कि सुट को एक रुपया ब्यास का एक रुपया काड़ा जाए। कि यहां है अंज Clifford ये कि इसे तर्फ यह कहां कि शरैप इसमानेर है विया खात है इसका इन्हाँ कहाना है या ने तर्फ बात है इसका इसे जाल करणे इसका इस डायरा कर और अवे वाबत है